एलो फ्रेंड्स डेटा फार ट्रेटर चनल में आपका स्वागत है तो आज की वीडियो में यह सीखेंगे यह कैसे पाइथन की तुरू नसी से इंडाइसिस की डेटा को पूल करते हैं फिर उसे फॉर्मेट करके हम कैसे एंट इंपर्ट करते हैं अगर आप यह पूरा प्रोस इसको विदिन विनिट कंप्लेट कर लेंगे तो इस पूरे वीडियो को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है तो फर्स्ट पार्ट में हम एनसी से डेटा को पूल करेंगे मैनुली एन कोट को समझेगे कि लाइन बे लाइन हमने गया गया है उसमें और सेकेंड पार्ट में हम एक स्पेसिफिक रेंज की डेटा को डाउनलोड करेंगे देन उसे हम एम व्यर्य ब्रोकर में इंपोर्ट करेंगे एन थाट पार्ट बैर को 1967 के एस्वेर की इसूद है तो वह मैं हम इसे डिवार्व करने को से करेंगे यहां घूर्ट पार्ट गया फार्ट then daily snapshot csv this section आप यहां से indices data को डाउनलोड कर सकते हैं मैं अल्री डाउनलोड कर रखी है so I simply open it here तो यह है indices की data जो कि हमें end of the day पे nsc से मिलती है हम इसी data को nsc से put करना है और formatting करना है बट यह पूरा process हम python से करने वाले हैं यहां पर मैं बस आपको explain कर रहा हूं कि file क्या है उसके components क्या है so you get some better idea यहां पर आप देख सकते हो name है date जिस वन इस ओपें high low close and value तो basically इनिश यहां 1 2 3 4 5 6 7 इसी 7 column को मैं यूश करने वारा बांग ही मैं column single कर दूंगा अगर आप चाते हो तो उसे भी आप लिक कर सकते हो I will show you how you can do this and one more thing है कि इधर आप देखोगे तो dash है को सेक्टर में like nifty 50 dividends point में dash है and somewhere it will be also blank तो मैं इस dash और blank को भी replace कर दूंगा 0 से जैसे क्यामाना data एक complete uniform है okay so let's start with our coding coding के लिए as usual jupyter node को उसका रखिए solve better explanation तो ether first इन दो राइम मैंने necessary libraries को import किया हुआ है hit run then second again run हाँ one more thing इस data को pull करने के लिए सबसे important thing है URL क्योंकि आपको पतानों चाहिए कि कि URL को hit करने पर हमें यह Excel sheet की information मिलती है क्योंकि यह हमारा basic step होता है python से data को pull करने का अगर हमें URL पता होगा तभी हम को step ले सकते हैं इसके लिए आपको यहां पे simply if you mouse pointer को आप right click करो simply copy link address कर दो इसको प्रेश्ट करो इसको प्रेश्ट करो this is a complete link यहां प्याप देखो इस link के तुग आप इस data को download कर सकते हो अगर मैं simply copy कर गे इस browser में प्रेश्ट करों see हमारा 30 October की data download होगे अगर आप यहां 30 को simply 30 को आप 29 कर तो make it 29 and again I will run it अब देख रहा 29 की download होगे तो basically क्या हो रहा अगर आप इसे समझो तो here find this visual यहां पर इस date को बतलना है जब जैसे हम date को change करेंगे automatically data recording हमें मिलते जाए तो same काम को हमें as coding ने करना है so what I did यह अमारी URL थी और आपने देखा के बार यह पार्ट के बार variable था इसको हम अपने code पे change कर दे रहेंगे right now मैंने 30th October credit लिया हुगा so if I run this code and again run this one और देखो यहां generate हो गई जिसमें यहां पे 30 है अगर आप इस 30 को यहां पे replace कर दो 29 and again run it and again run this one तेखो यह 29 हो गई तो basically हम code के तुरू dates को change कर दो और एक बार हम date change कर लेते हैं उसके बाद almost हमारा half come complete हो गया है क्योंकि अब हमें से simple is date के data को pull करना जोगी बहुत ही easy है and मैंने अपनी previous वीडियो में शीच को बहुत ही easily explained किया हुआ है तो if I copy this thing and click paste here date one fine and run it something is here missing sorry so you already make a mistake my copy paste is click around the same amount of time fine date one is not defined is not defined make it also data done तो आप देख सकते हैं यहां पे same information जो हमें Excel sheet में दिख रही थी यहां पे भी दिख रही है here index, name, date open, high, low, close, turn over everything is now here अब अपना next step क्या है इसमें से काम की information को रखना बागी सब को अपने filter out कर देना तो अगें तो अगें so basically it's our data index let's make this name also data index let's see and run it again data index and again run it this one what happened here कि हमने seven important column basically we can see let me make it visible to you आप देख सकते हैं index, name, date, option, index, value high, low and volume इन सारे column को filter out कर दिया आप देखो धी column यहां पे available थे Excels में you can see this column here इन सारे columns मैंने के वो seven column को use किया है अपने इस code वो fine and after then हमाना data frame कुछ strike का जाएगा अब इस पर से मैंने आप बताया था कि हमें इस में से dash जो कि हमेंगा dash and in particular को zero replace कर देना after run of this line हमारे dashes you can see यहां पर zero आ चुका है क्योंकि हराथे पर previous यहां पर dash थे now it will be zero fine अब अपने को इसे simply write कर देना run it and data write 29th October यह data हमारी इस location पर write होगी है let's check 29th already lots of data here so make it clear first again मैं इसको run करता हूँ clarity मिल जाए अपने को run it fine let's open it and you can see आपने पास make it here यहां पर कहा है symbol date then high then low close and volumes so यह थी हमारी एक दिन की data अगर हमें एक दिन की data चाहिए को समझा so let's download for the at least one or two week data for endices so मैं आपने अलरी इस code इक रखी है करूंगा यह बैसिकली वही है अगर आप देखो लाइन था सेम पस मैंने यह लूपिंग कर दिये एंडेट सेट रेट रेंगे रखा है यहां पर स्टार्ट अगर आपने मेरे प्रीवेश दो वीटों देखी हुए है तो प्रॉसेस कंप्रेटली सेम ही है उपर की सारी लाइन अगर आप अबज़र खर्याव तो सेम ही होती है यह लाइन और हरे के वीडियो और यूप भी सेम ही होता है है जो वी दो आपके रॉसे सेम होता है ना यह पॉर्फ पर्मिटेग सेम ही है एक बार एक पार समझ आते हो तो अगले बार खुद कर लोगा एवरीटिंग कर 20th of October and 30th, I make it run, fine, जैसे मेजरें करता हूं, you can see 2021, 30, यहां तक data अपने पास आगा है, so let's go to our location, I can see from here, अपने पास data आगा है, 2020 की, अब अपने से एंपर्ण करते हैं, so let's make it clear, I have already reported some data, so for better idea, just delete all your data, fine, let's complete empathy, and let's import wizard, pick file, how copy, and this is our data, select, open, and we don't need to do anything, why, because if you observe, ticker is same, date format is YMD, and my name is YMD, अपने में रखा हुआ, same, उपसके बाद, open, high, low, close, बालू, we say open, low, high, close, simply, next, finish, and done, अपने से 20, 21, 22, तो अपने पास data आगा है, यहां से आपने 50, 200, 50, everything is here, now, तो अपने देखा कैसे हैं, हमने, इंडाइस की data को, easily, in your local, import कर लिया, which is via python code, अगर आप इसे, manually, अब इसे क्या है, और मैंने, very recently, इस code के तुरू, last two year data को download किया है, within 20 minutes, तो 20 minutes में, दो साग data को download करके, easily, in the system में, import कर सकते हो, for your analysis, okay, so this, so I will show you complete code, in the last of my video, so move to our Q&A part, so what is the Q&A, basically Q&A is this, let me show you, actually मैं एक subscriber ने, request की थी, कि आप में, NSC इंडाइस के format को, एक local में import करने के process को explain करो, तो वह तो मैंने आपको explain कर दिया, but इनकी specific requirement थी, इनको इस format को इस form में चाहिए, तो अपने अपन इस format को ऐसे विग्रेट कर सकते हैं, तो अभी मैंने आपको दिखाया वह kind of standard form है, और I think mostly लोग वैसे विच करते हों, जो कि हमने यहां पर generate किया था, this one, जहां पर मैं बस name, date, open, i, local, and volume थी, but इनकी request थी कि हमें इस format में data को, अगर formatting करने, तो कैसे करेंगे, so let's see, मैं उसी code में कुछ थोड़ा changes करूंगा, और हम same, इस format को generate करेंगे, so मेरा motive यह है कि आप easily सको कि, आप code के तुरू कोई format generate कर सकते हो, अगर आपक पास वह data है, तो you can easily customize your own way, so let's move your coding part, आप यहाँ पिस आप, मैं इस एक चीज़ कर समझाओंगा कैसे, so this is our coding, fine, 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 this one is demo part, fine, तो हमने, मैं इस सारे पाहँ डिट कर देता हूं, so we get some better idea from scratch, fine, तो अपने को यह वाली line तो clear है, देखिए यह तो clear है, यहाँ तक तो अपने को चाहिए यह चाहिए, यूरल चाहिए, and हम hit करेंगे, तो अपने को information में चाहिए, वह भी सही है, अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे मैंने की बड़, seven quorum को filter out किया है, अगर आप इनकी format को observe करो, तो इनको चाहिए, here is our, sorry, here is this format, इनके format में या है, basically name, name दो बार है, date है, वो भी specific format में या है, open, high, low, low, volume सब चाहिए, open interest भी चाहिए, PE भी चाहिए, और PB चाहिए, यह तीन information को चाहिए, और open interest complete zero चाहिए, if you observe, it's zero, basically indices case में zero ही होता है, so let's, सबसे पहले हम, उन columns को filter कर लेते हैं, जिनने हम इन requirement है, so let's filter out B and PB also, बाकि सब तुमने आरड़ी filter out कर रखी, P and then comma, P, I think I am typing it right, let's run it, index name, date, index value, same process है, बस हमने दो extra column, यहाँ पर add कर दिया है, जिसी कि यहाँ पर requirement थी, अब अपने को, यहाँ पर extra column Y add करने है, जो कि यहाँ पर नहीं है, you can observe, volume पर complete blank है, तो इसमें आपको करना क्या है, कि आपको column insert करने होगी, आपको basic दो column insert करने है, अगर आप observe करो, तो यहाँ पर एक name का भी है, जो की same, ticker रहे है, name जो आप कहलो, same, इस column को हम यहाँ insert करना है, second number पर और फिर हम यहाँ पर Y को भी insert करना है, जो दो column हमें insert करने है, column कर जो insert कर प्रोसेस है, वाँ, इसली कर सकते है, जैसे ही मैं इस प्रोसेस को run करूंगा, what you will see, मुझे यहाँ पर, sorry, data index है, let me change it to result, run and again run, fine, आपने पास name आ गए, index, sorry, name, जो कि same हमने copy किया, बाके date, option, value, open, high, low, close, value में यहाँ भी तेको Y भी आ गई, 0 add हो गई, PN, PB, जो कि already थी, वो अपने हो करने नहीं, यह कैसे हुआ, आप एको तो हाँ, एक ची और मैंने, जो हमने लाट अभी जमनी किया था, हमने dash और blank को 0 से test कर दिया, then हमने 7th column पे, हमने Y को add किया, आपके पे count, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7th हमने Y add किया है, और first location पे name add किया है, 0 and 1, point, तो अपने, हमने almost इस format को achieve कर दिया है, ticker name, date, everything दिया, date format should be different, और आप format को यहां देखो, तो 2020, 10, 29 ने, और इनकी जो requested format है, वो है, m, d and y, तो अपने कोई format जिन करना है, यह कैसे करेंगे, what happen, कि मैंने यहां पे format दे, m, d, m for month, d for day, sorry day, y for year, और यह slash, if you need dash, you can put dash, बट इनकी requirement slash किया है, जो हमें इसे slash रखता हम, simply run it, see the magic, and again, almost done, index name, name, index date गे हमने convert कर दिया, as per our required format, अब अपने को, column के name बतर ले, if observe, यह तो मैंने name एड़ किया है, क्योंकि हमने manually अभी इसे add किया था, यही मैंने manually add किया, बट यही जो columns के नहीं में, यह already report में थे, तो अपने को इसे भी chain करना होगा, as per required format, format क्या है आप यहां देखो, तो ticker, date, open high, local low, volume, and pepv is the same, तो rename कैसे करते को, आई मैंने क्या किया है, rename मैं यह तर call किया, और यहां पिया आपको column के अंदर, old name और उसके corresponding आपको new name जो भी है, वह आपको यहां pass करने, if you observe, here is, index name is old name, तो मैंने इसको यहां पर ticker pass किया, index date is old, उसके यहां मैंने date किया, same way में हमने open high, जो भी आपको column के ने चेंज करने है, pepv भी को चेंज नहीं करना है, उसको मैंने यहां पर pass नहीं किया, once you run this function again, you can see, here, ticker name date, so almost I think हमने target को achieve कर दिया, जो कि हमारे requirement थी यहां पर, ticker name date, close OIPL pb, so this one is now done, now simply write it, और मैंने से CSD में write किया, क्यों की requirement CSB में थी, तो मैंने से CSD में write कर रहा, fine, and simply run it, data write for 29th October, let's go to LJS 4SR and check out this one, time is here, this one is your file, just open it, ता दे सकते हो, कैसे हमने एक requested format को generate कर लिया, अंतब यह एक specific format था, तो कि मुझे request की गई थी, create करने के लिए, similarly हम अपनी हाप से कोई format को create कर सकते हो, using python, so I think I am done, and one more thing, I promise you to show code, so you can, I will show here, complete code, so you can easily take a look and understand each line one by one, अगर आपको issue आता है तो आप मुझे अपना मेरा ID comment section में drop कर दीजिए, मैं उस पर code को send कर दूँगा, पट मैं एक request करूँगा कि at least आप एक बार इस code को खुद से try करो, जो जब तक आप खुद से try नहीं करोगा, अगर उसके भाद भी आपको problems आती हैं, तो आप अपनी मेरा ID comment section में drop करके, वरी को पूछ सकते हो, मैं definitely आपको reply दूँगा, कर दूँगा, वरी कर दूँगा, वरी कर दूँगा